6 जून को ज्येष्ठ माह की अमावस्या रहेगी। इसी दिन शनि जयंती और वट सावित्री का व्रत भी रखा जाएगा। यदि आप भी शनि की साढ़े साती, शनि की ढैया और शनि की महादशा के साथ ही शनिदेव के प्रकोप से बचना चाहते हैं तो शनि जयंती के दिन मात्र 10 उपाय करें और शनि महाराज की वक्री दृष्टि से भी बच जाएं। दोस्तों, आओ जानते हैं सावधानियों के साथ 10 सरल उपाय। आपसे निवेदन है, कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही वीडियो को लाइक करें, कमेंट में जरूर बताएं जानकारी आपको कैसी लगी। जय शनिदेव भी जरूर लिखें। दोस्तों, उपायों से पहले सावधानियां। पहली सावधानी है आपकी कि आप अपने दांतों को हमेशा ही साफ रखें। दूसरा है, किसी झूठी गवाही में न जाएं और किसी के लिए झूठी गवाही न दें। तीसरा है, अगर आप शराब पीते हो तो उसे तुरंत छोड़ दें, अन्यथा आपको शनि के प्रकोप का सामना करना पड़ेगा। चौथा है, जुआ सट्टा ना खेलें, ब्याज का धंधा ना करें। पांचवा है, पिता और पुत्र का कभी भी अनादर न करें। छठा है, पत्नी या पति के प्रति वफादार बनकर रहें। सातवां है, नास्तिक और नास्तिकता के विचार से दूर रहें। हमेशा सिर ढककर ही मंदिर जाएं। आइए अब जानते हैं शनि के 10 महा उपाय। दोस्तों, पहला उपाय है अपनी छाया का दान करें। दूसरा है 108 बार हनुमान चालीसा का पाठ करें। तीसरा है भैरव बाबा को शराब चढ़ाएं। चौथा है कौवे को रोटी खिलाएं। पांचवा है अंधे, अपंगों, सेवकों और सफाई कर्मियों को खुश रखें और इन्हें दान दें। छठा है शहद का सेवन करें। शहद में काले तिल मिलाकर मंदिर में दान करें या शहद को घर में हमेशा रखें। सातवां है तिल, उड़द, लोहा, तेल, काला वस्त्र और जूता का दान देना चाहिए। आठवां है शमी के वृक्ष की पूजा करें और दीप जलाएं। नौवां है 3 काले कुत्तों को रोटी इस दिन जरूर खिलाएं। दसवां है दशरथ कृत शनि स्रोत का पाठ जरूर करें। तो दोस्तों मित्रों, यह थी जानकारी शनि देव के प्रकोप से बचने के उपायों के बारे में जानकारी। आशा करता हूं आपको पसंद जरूर आई होगी। आपसे निवेदन है, कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही वीडियो को लाइक करें, कमेंट में जरूर बताएं जानकारी आपको कैसी लगी। दोस्तों, इसी के साथ विदा लेते हैं, मिलते हैं किसी नई वीडियो में। तब तक के लिए जय श्री कृष्ण।